क्या तुम अल्ला को मानते हो? हाँ मैं मानता हूँ क्या तुम अल्ला में विश्वास करते हो? हाँ मैं करता हूँ तुम कृश्यानिटी में क्यों नहीं मानते हैं? क्योंकि मैं मुसलिम हूँ तुम्हारी बीवी अगर इस समय तुमको देखे तो वो क्या कहेगी, क्योंकि तुम पूरे नंगे हो, वो शर्मिंदा होगी, नहीं वो शर्मिंदा नहीं होगी, क्योंकि मैं उसका रेप करूँगा तुमारे सामने, ये शब्द है American Soldier, जब वो एक एराकी प्रिजनर्स को टॉर्चर कर रहा था, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होगे, मेरा नाम ऐसे दान तक नहीं होतरी, स्टडी ग्लोस पे आपका बहुत बहुत स्वागत है, दोस्तों मैं ये किताबे पढ़ता रहता हूँ तो मैं ये किताब पढ़ रहा था, तो उसमें अबुग्रे प्रिजन का जिक्र आया, देखिए अमेरिका, अमेरि करते हैं, याद रखिए, ये शुरू होता है, 2003 से, हम आज बात करेंगे, अबुग्रे प्रिजन टॉर्चर की, जहां पे इनसानों को पूरी तरीके से खतम कर दिया गया, और समझ लीजे कि हर दिन मारा जाता था उनको, वो आक्चुली में मरते नहीं थे, लेकिन उनका में खतम हो गया, लोगों, जब लोग कुछ, जब जो प्रिजनर्स यहां से बाहर आए, तो मेंटली इटना डिस्टर्ब थे, कि उनको पता ही नहीं कि सही और गलत क्या है, दिन और रात क्या है, क्योंकि अमेरिकन्स ने भयानत टॉर्चर किया था, हम बात करेंगे, आज 2001 से, 2001 से, यह कुछ फोटोज हैं, टॉर्चर के भी मैं बताऊंगा, 2001 को 9-11 अटाक होता है अमेरिका पे, और जॉर्ज डबलो बुश कहते है, वार अन टेरर, कि अब ऐसा है, या तो अब हमारे साथ हो, या हमारे खिलाफ हो, तो आफगानिस्तान जाते हैं, पूरी अमेरिक आती थी, और जैसे हैं, अमेरिका गई 2003 में, बात पार्टी को ओवर्थ्रो किया, सद्दा मुसेन रातो रात गायब हो गया, और 2036, दिसमबर 2006 को सद्दा मुसेन को फांसी दे दी गई, अब समझिये, कि यह इराक का जो इन्वेजन था, अमेरिका का, अमेरिका काफी समय त उसकी बात मैंने कई बार की हुई है, बात हम अबुग्रेप प्रिजन की कर रहे हैं, तो जैसे ही अमेरिका वहाँ पे लैंड करता है, जैसे ही अमेरिका वहाँ पे पहुंचता है, तो वहाँ पे उसने जब देखा की हालाद बहुत ज़्यादा खराब हैं, तो उसने सही कर कर रहे हैं अब जितने भी लोग हैं उन सबको जेल में डालो अब इसमें तीन तरीके के कैदियों को अमेरिका ने जेल में डाला कौन कौन से थे वो सबसे पहले वो कैदी थे जो की जिनकों पर शक था कि ये खतरनाक हैं वो इंडिविजुल्स दूसरे जो अपराइजिंग इ बच्छे भी थे, मुड़े भी थे, हर तरीके के लोग थे लेकिन इसमें आधे से जाधा का कोई लेना देना ही नहीं था क्राइम से वो ये प्रैवेट कॉन्ट्राक्टर था, उसको इतना टॉर्चर किया, इतना टॉर्चर किया कि वो खत्म हो गया, मर गया हो, समझ रहो, अब ये बात है जून की, पहली बार Amnesty International ले जून 2003 में ये रिपोर्ट किया कि इस जेल में भयानक टॉर्चर किया जा रहा है अमेरिकल्स द्वारा, अमेरिका की बात करें, तो 100 military brigade जो है, इस जेल को समाले की, जिम्मदारी उनको दी गई थी, ब्रिगेडियर जनरल जैनिस पासिंग की, जिनको इससे पहले कोई experience ले था कि जेल को कैसे समाला जाता है, उनको यहाँ पे बैठा दिया गया, और अमेरिकन सोल्जा जो है वो आया, और उसके बाद उनने मौत का वो तांडफ किया, वो तांडफ किया कि क्या बताएं, एक के बाद एक, जैसे जैसे दिन बीटा गया, जिन्दगी यहाँ पे नर्क से बत्तर हो गई, क्या क्या करते थे यह, रेप बहुत common था, बहुत सा के परिवार वालों ने मार दिया, ओनर किलिंग की वज़े से, आदमियों के साथ भी रेप होता था, बिलकुल, आप समझिये कि यह तो बहुत common थी, साथी साथ, टॉर्चरिंग की जो टेकनीक्स थी, sleep deprivation, जिसको बोलते हैं, इनकी एक प्रोग्राम चलाते थे, इसको systematic torture बो इतनी तस्वीरे आईएं दोस्तों, इतनी तस्वीरे आईएं, यह कुत्ते छोड़ देते थे, इन प्रिजनस के उपर, जहरीले साफ होते हैं न, वो छोड़ देते थे, ऐसा बोला जाता कि 63, जब यह खतम हुआ, तो 63 प्रिजनस जो है, वो मारे गए थे, इसमें बहुत सा करते हैं तुमारा, यह इस तरीके की तस्वीर, एक ही टाइम पे, एक ही पोजिशन पे, खड़े रखते थे, दिन भर, दिन रात, एक मैं टेस्टिमनी सुन रहा था, तो उसका बिजनस था, उसको एकदम से, जो यह क्या हुआ, कि वो अपने फैमिली के साथ, जो है, वो डि गए, उसकी पतनी गर्बवती थी, तो उसकी पतनी को ला तमारी, तो उसके ब्लीडिंग होने लगी, ठीक है, पकड़के ले गए वो, और उसके बाद उसको जेल में रख दिया, अब वो जेल की बाते, बताते, रोने लगता है, वो कहता कि मेरे साथ इतना भायाना कि मेरी जो उंगली जो यह हाथ है ना हाथ वो ऐसे जमीन पे रखते थे और उनके नुकीले जूते होते तो तो वो ऐसे एकदम मसल देते थे ठीक है मुझे एक ही पोजिशन पे नंगा करके बहुत समय तक खड़ा रखा जाता था और वहाँ पे soldiers आते थे कोई लात मार रहा है कोई थू करा है मेरे उपर कोई गालियां दे रहा है एक ही पोजिशन पे बहुत सारे prisoners को एक साथ उल्टा लटका दिया जाता था नंगा काफी लोग जो है वो बिमार पड़ गए और काफी लोगों की काफी prisoners की official आंकड़ा तो अब तक आये नहीं लेकिन बहुत सारे prisoners की य जहां पे torture जो है वो किया जाता था ये तस्वीर आप देख सकते हो इस तस्वीर के खरम बात करते हैं ये ऐसे फिर उसके बाद ये तस्वीर है बहुत कॉमन थी इस तरीके की कि एसे ग्रुप में ऐसे एकदम सब को जितने भी prisoners उनको खड़ा किया जाता था कपड़े नहीं कि कि यहां पे जो जो scenes है ठीक है वो देखने लायक नहीं है कि इतना भयानक torture हो रहा है फिर उसके बाद 2004 में अपरेल 2004 में एक CBS ने 60 मिनिट की एक रिपोर्ट दिखाई थी एक घंटे की और उसके बाद फिर अमेरिका का कच्चा चित्टा पूरी दुनिया के सामने आ गया है सोने ही नहीं देते किसी कैदी को यह एक cell से दूसरे cell में बदल रहा है दूसरे cell से तिरी cell में बदल रहा है खुब तेज म्यूजिक कभी temperature बहुत कम कर देते थे कभी बहुत ज़दा कर देते थे ऐसा और आपको बता तो कि रात में इन prisoners की चीखने की आवाजे आती थी य गौंटनोबे का तो बहुत ही फेमस किस्सा है क्यूबा के भगल में जो गौंटनोबे है वहाँ पे तो इन्होंने torture technique इजाद की थी नहीं नहीं torture techniques मतलब एक तरीके से एकदम low level पे और देखिए इसमें बहुत सारे लोग अब यह देख सकते हो यह आप जो देख रहे हो ना यह human excreta है ठीक है इन्सानों की पौटी पूरी लगाई है यहाँ पे ऐसे इस level पे जाके torture होता था अब आप बोलेंगे सर यह torture क्या ऐसे ही रहा इसी तरीके से torture हुआ एक torture एक क्या हुआ था कि यहाँ पे patient की मौत हुई थी एक lady की मौत हुई थी उसके private park पे वो डाल दिया था इस तरीके से अब हुआ क्या जब यह बाते सामने आने लगी और यह torture बहुत जादा बढ़ गया तो फिर हम देखते हैं कि अमेरिका फिर इसमें involved हुआ अब शुरवात में तो George W. Bush ओ इग्नोरी कर रहे थे कि फरक नहीं पड़ रहा है लेकिन धीमे धीमे पूरी दुनि zurak के रख दिया और उसमेंआ अफगानिस्तान कॉयंटनोमे एराक जहां जहां पर भी अमेरिका था वो अमेरिका कितना भयानक टॉर्चर कर रही है यह पूरा उस रिपोर्ट में था कि यह यह अमेरिका जो यही अमेरिकाद सेना यहां पर वो जस्टिफाई कर रही थी कि 17 officers को बकायदा उनके उपर मुकदमा चलाया लेकिन आपको जानके हैरानी होगी कि किसी को भी आज तक कोई सजा नहीं हुई है कोई भी सजा वो अलाम से खुले घूम रहे है और किसी को भी कोई सजा नहीं हुई है बहुती minor charges लगाये गए है murder किया है आपे लोगों का, torture किया है औरतों का, बच्चों का छोटे छोटे बच्चों तक को नहीं छोड़ा है समझ रहो लेकिन बहुती minor charges लगाके इन सब को छोड़ दिया गया तो ये आप देखे कि अमेरिका जो इतना बोलता है कि human rights ये वो फलाना ढमा का ये करता है actually में अमेरिका और ये COVID-19 में तो साफ होई गया सब बड़े बड़े intellectual Elon Musk जैसे इंसान आके बोल रहे कि mask ना पैनो तो अब क्या ही उमीद कर सकते हो तो कभी कभी जो इंसान जो जैसा दिखता है ना वैसा होता नहीं है और ये Europeans के बारे में तो फेमसी है ना Europeans जो थे colonization कैसे हुआ कैसे हुआ अस्टेलिया के मूल निवासियों को मारा गया अमेरिका के मूल निवासियों को मारा गया बेतर्तीवी की गई बेहरेमी की गई torture किया गया Christopher Columbus वास को डबागी के बहुत सीधे थोड़ी ना थे जहां जाते थे वहाँ पर सब को मारते थे तो ये तो है ही है ये lecture था दोस्तों बाकि आप जरूर और इनकी फोटो बहुत कुछ तो मैं नहीं लगा सकता था unfortunately ठीक है वो सही नहीं रहता तो वो आप देखिएगा आपको खुद पता चलेगा आप एगदम अंदर से एगदम मूड खराब होगा आपका हमारा stress management का course आप जरूर अवेल करें आज तो पहर एक बजे class होगी पहली class होगी introductory session है I hope आपने अभी तक telegram group को join कर लिया होगा WhatsApp नमबर में message करें इसमें हमने 10 live session आपको देंगे और सबसे बड़ी बात 30 से 50 किताबों करेंगे है मैं बताता चलूँँ देशे सिद्धान दगनी ओतरी signing off